दोस्तों, जब भी आप किसी प्रोडक्ट का या फिर किसी भी चीज़ का ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो आपको कई मेथड मिलते हैं। यूपीआई हो गया, गूगल पे, पेटीएम हो गया, या फिर Debit Card के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, credit Card के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, और भी कई दूसरे तरीके हैं। आज सुबह जब मैं पेमेंट कर रहा था तो मुझे मेरा ऑनलाइन पेमेंट डिक्लाइन दिखा रहा था, वो भी दो सौ रुपये का। अब इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है आपके बैंक अकाउंट में जो है दो सौ रुपये भी बिल्कुल ना हो, तो मेरे अकाउंट में तो खैर दो सौ रुपये थे, लेकिन इस डिक्लाइन का रीज़न नहीं पता चल रहा था। तभी मेरे फ़ोन पे एक एसएमएस आता है और उसमें लिखा होता है कि आपके Debit Card में ऑनलाइन पेमेंट का जो ऑप्शन है वो एक्टिवेट ही नहीं है। अब ऐसा कब होता है? एक रीज़न इसका ये है कि जब आप नया कार्ड लेते हैं तो नए कार्ड में आप एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं, या फिर कहीं पे स्वाइप कराना हो कर सकते हैं, लेकिन उसमें कुछ फीचर्स जो होते हैं वो डीएक्टिवेट रहते हैं सिक्योरिटी रीज़न से, क्योंकि बहुत से लोग हो सकता है Debit Card या credit Card लेते हो लेकिन ऑनलाइन उसका यूज़ ना करते हो, नॉर्मल बाहर के लिए यूज़ करते हो। ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी हुआ, लेकिन इसकी मुझे भनक नहीं थी कि ये डिक्लाइन क्यों हो रहा है। तो आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपके कार्ड में भी ऑनलाइन पेमेंट का जो ऑप्शन है वो डीएक्टिवेट है तो उसे एक्टिवेट कैसे करेंगे। यहाँ पे मैं एच डी एफ सी में आपको बताने जा रहा हूँ। दूसरी जो बैंक्स हैं उसमें भी इसी तरह का प्रोसेस कुछ रहता होगा, सिमिलर प्रोसेस ही रहता है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता है, बस लेआउट जो है आपका हुआ। बट इसके लिए एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, आपके उसमें नेट बैंकिंग जो है वो एक्टिवेट होनी चाहिए। अगर नेट बैंकिंग एक्टिवेट नहीं है तो इसके लिए आपको ब्रांच जो है अपनी वो जाना पड़ेगा। और नेट बैंकिंग अगर एक्टिवेट है तो आप घर बैठे अपने Debit Card से अपना online transaction का जो ऑप्शन है वो एक्टिवेट कर सकते हैं। इस जब तक ये एक्टिवेट नहीं करेंगे आप उस कार्ड का यूज़ ऑनलाइन या फिर इंटरनेशनल ट्रैवल के लिए या फिर डोमेस्टिक उसके लिए नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे नेट बैंकिंग जो मैंने ओपन कर ली है एच डी एफ सी की। अब यहाँ पे ऊपर मेरे जितने भी ऑप्शन आ रहे हैं उनमें से कार्ड के ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। आपके लेफ्ट हैंड साइड में credit Card और Debit Card दोनों आ जाएगा। आप जो भी यूज़ करना चाहते हैं, credit Card अगर यूज़ कर रहे हैं तो credit Card में रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर जाइए। मैं यहाँ पे Debit Card यूज़ कर रहा हूँ तो मैंने Debit Card पे नीचे रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक किया है। अब रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरे कई दूसरे ऑप्शन ओपन हो गए हैं। अब इनमें से देखिए यहाँ पे जो set card control slash usage limit का ऑप्शन आ रहा है, जो मेरा ये तीसरे नंबर पे, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने कार्ड सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। हो सकता है आप दो कार्ड यूज़ कर रहे हो या तीन कार्ड यूज़ कर रहे हो। यहाँ पे मेरा कार्ड का ऑप्शन आ गया है, इसे मैंने सेलेक्ट कर लिया है और कंटिन्यू पे अब यहाँ पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे मेरी जो लिमिट्स हैं वो दिख रही होंगी, daily domestic limit, daily international limit, ये पहले से लिमिट दी गई है, इसको आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे कई दूसरे ऑप्शन भी आपको मिल जाते हैं एक्टिवेशन के अलावा। अब यहाँ डेली डोमेस्टिक लिमिट में अगर आप देखेंगे तो एटीएम यूजेज मेरा ऑन है, मैं एटीएम में यूज़ कर सकता हूँ अपने कार्ड को। एटीएम का यूजेज लिमिट पचास हज़ार है, इसे चाहें तो आप बढ़ा सकते हैं, एक लाख वगैरह भी कर सकते हैं।
और साथ में करंट मर्चेंट आउटलेट यूजेज जो है वो मेरा तीन लाख पचास हज़ार है। तो ये सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं। अब नीचे देखेंगे ऑनलाइन यूजेज जो है ये मेरा ऑफ था, इसको मैंने ऑन कर दिया है। यही अगर आपका ऑफ रहता है तो आप ऑनलाइन अपने कार्ड को यूज़ नहीं कर पाएंगे। सेफ्टी रीज़न से आप इसे ऑफ भी रख सकते हैं अगर आप ऑनलाइन यूज़ नहीं करना चाहते हैं। यहाँ पे अब जैसे लिमिट मेरी आपको दिख रही है, मैं यहाँ पे लिमिट चेंज कर देता हूँ, यानी जो भी लिमिट मैं यहाँ पे डालूंगा मैं उतनी ही लिमिट का खर्च जो है कर सकता हूँ। ये उस रीज़न में बहुत यूज़फुल रहता है अगर आपको पता है कि भाई आप डेबिट से ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख का ट्रांजेक्शन ही करेंगे तो चोरी वगैरह या फिर हो भी जाता है तो कोई अगर इसे यूज़ करना चाहेगा, पिन वगैरह है भी तो एक लाख से ज़्यादा वो निकाल नहीं सकता है आपके। इसमें आप और कम भी जो अमाउंट है वो चेंज कर सकते हैं। तो ये सारे चेंजेस जो हैं यूजेस के आप यहाँ से ही कर पाएंगे। तो अगर एक्टिवेट नहीं है नेट बैंकिंग तो एक्टिवेट करा लीजिए, ये सारी चीज़ें कभी भी आप चेंज कर सकते हैं। अब उसमें नीचे जाएंगे तो देखिए डेली इंटरनेशनल यूजेस लिमिट भी मेरी यहाँ पे दी गई है, यानी वैसे तो इंटरनेशनल आदमी इतना जाता नहीं, लेकिन अगर फ्रीक्वेंट जाते रहते हैं तो यहाँ पे आप वो भी लिमिट अपनी डाल सकते हैं। अपना Debit Card जो है किसी भी कंट्री में इंटरनेशनली यूज़ कर सकते हैं, वहाँ भी आपने लिमिट डाल दी वही चार लाख पाँच लाख जो भी लिमिट आप सेट करेंगे उतना ही सिर्फ वहाँ पे खर्च कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप अपना ऑनलाइन ट्रांजेक्शन का जो ऑप्शन है अपने डेबिट या फिर credit Card में एक्टिवेट कर सकते हैं, फिर वो चाहे कोई भी बैंक का कार्ड यूज़ कर रहे हो। यहाँ पे मैंने आपको एच डी एफ सी से एक तरीका दिखा दिया है। आज की वीडियो में इतना ही। ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इससे जुड़ी कोई दूसरी जानकारी भी चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में।